मेरी पत्नी doctor थी और रोज़ाना रात को उसकी ड्यूटी होती थी। अचानक मेरी पत्नी के पास बहुत सारा पैसा आ गया। पत्नी का राज जानने के लिए मैं एक दिन उसके हॉस्पिटल गया तो हॉस्पिटल में बहुत छोटे छोटे बच्चे थे और जब पत्नी के कमरे में गया तो मुझे क़यामत टूट पड़ी, क्योंकि मेरी पत्नी चार डॉक्टरों के साथ। रात के इस पहर मैंने जो कुछ भी अपनी आँखों से देखा, मुझे यकीन नहीं हो रहा था। मेरी वो पत्नी जिस पर मुझे खुद से ज़्यादा भरोसा था, उसकी मोहब्बत पर मैं आँखें बंद करके यकीन करता था। उसने ही मेरे एतबार पर ऐसा वार किया था कि सब कुछ ख़त्म हो गया। मेरी पत्नी मरीज़ के इलाज के नाम पर रातों हॉस्पिटल में गुजारा करती थी, मगर मुझे ये कभी खबर ही ना हो सकी कि वो रात को करती क्या है। मैं तो समझता था कि वो अपने काम के प्रति जागरूक हैं, लेकिन हद से ज़्यादा मोहब्बत और प्यार इंसान को बर्बाद कर देता है, जो कि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। मैंने अपनी आँखें बंद कर कर उस पर भरोसा किया था। मुझे उस पर नाज था कि वो मैं मुझे कभी धोखा नहीं देगी, पर मेरी अपनी पत्नी मुझे ही मुँह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा था। चार मर्दों के साथ रात के इस पहर जो कुछ कर रही थी वो शायद किसी आम औरत के लिए मुमकिन नहीं था। यकीनन मेरी पत्नी बड़ी बेशर्म थी, जो तन्हा रात को हॉस्पिटल में कमरे बंद में कुछ भी कर रही थी। मैं उसके बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकता था कि वो ऐसा भी कर सकती है मेरे साथ। यह सब देखकर मेरे लिए अपने पैरों पर खड़ा होना मुश्किल हो गया था। मैं लड़खड़ाते कदमों से हॉस्पिटल के बाहर निकल आया था। मुझमें तो इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं अपने कदमों से जाकर अपने जेब ज़मीन पत्नी को बताया कि मैंने अपनी आँखों से उसका घिनौना रूप देख लिया है। रातों को हॉस्पिटल के एक फ़ोन कॉल तुरंत दौड़ा और मरीज़ के नाम पर बेचैन हो जाना, मेरे लाख मना करने पर भी एक छुट्टी ना करना और चंद महीनों में ही करोड़ों रुपए कमा लेना, एक एक करके मुझे हर बात का मतलब समझ आ गया था। मैं हॉस्पिटल से बाहर गए, फुटपाथ पर बैठ गया और अपने साथ गुजरे हुए वक्त का हर एक पाना पलटने लगा। और मेरी नैना की शादी को तीन साल होने वाले थे। इन तीन साल में हमारी कोई औलाद नहीं हुई, लेकिन इस बात का मुझे कोई दुख नहीं था, मेरा मानना था कि यह सब ऊपर वाले की देन है, जब लिखा होगा तो औलाद हो जाएगी। मैं अपनी पत्नी नैना से बहुत प्यार करता था। मेरी पत्नी एक डॉक्टर थी। मुझे उस पर फख्र था। उस दिन हो या रात हो, नैना अपनी ड्यूटी से कभी पीछे नहीं हटती। एक छोटे से हॉस्पिटल में काम करती थी। जब भी उसे हॉस्पिटल से फ़ोन आता हो, वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर अपना फ़र्ज़ निभाने हॉस्पिटल जाती। मैं और नैना अलग घर में रहते थे। हमारी जॉइंट फैमिली थी। फैमिली से अलग रहने का फ़ैसला मुझे नैना की वजह से करना पड़ा, क्योंकि शादी के बाद उसका डॉक्टरी का आखिरी साल था और उसे रोज़ाना मेडिकल कॉलेज जाना पड़ता, जिस वजह से ज्वाइंट फैमिली में रहना मुमकिन नहीं था। नैना को प्रोफेशनल को देखते हुए मैंने एक अलग घर का इंतज़ाम कर लिया ताकि वो अपनी पढ़ाई पूरी करे, अपने पास कोई जा सके। मैं खुद एक ट्यूशन टीचर था और अपना खुद का कोचिंग सेंटर खोलना चाहता था। मेरा काम बहुत अच्छा चलता था। आज हमारे घर के हालात भी बहुत अच्छे थे, लेकिन जब नैना हॉस्पिटल जाना शुरू किया तो सब कुछ बदल गया। हॉस्पिटल वाले नैना को बहुत अच्छा पैकेज दे रहे थे और सब कुछ उसकी मेहनत की वजह से था। वो हमारे सारे शौक़ अपने पैसों से पूरा करती थी। मैं इतना कमा लेता था कि उसकी ज़रूरतें पूरी कर सकता था, पर वो अपने बलबूते पर सब कुछ करना चाहती थी। मैं उसका पति था, लेकिन फिर भी उसे मुझसे कोई सपोर्ट नहीं ली। उसकी यही गुद्दारी लोगों को पसंद आती थी। मेरे दोस्त भी नैना की तारीफ़ नहीं कर करते थकते थे। वो कहते थे, यार वाकई में तेरी किस्मत बहुत ही अच्छी है। हम तो अपने पत्नियों को फरमाइशों से ही तंग आ चुके हैं, लेकिन मुझे ऐसी कोई परेशानी नहीं है। और उनकी ये बात बिल्कुल सच थी। नैना ने आज तक मुझसे किसी भी चीज़ की कोई फरमाइश नहीं की थी, लेकिन कुछ दिन बाद हमारी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया कि सब कुछ बदल कर रह गया और मुझे पता चला कि इंसान जैसा दिखता है असल ज़िंदगी में ज़रूरी नहीं कि वो वैसा ही हो। मुझ पर भी कोई ऐसी भयानक हकीकत उस वक्त खुली जब मेरी छोटी बहन की शादी तय हुई। मेरी छोटी बहन की शादी में जब एक हफ़्ते बाकी थे और धीरे धीरे सब सारे रस्मों रिवाजों को निभाने जा रहा था। मेरी इकलौती बहन की शादी में नैना अपने काम इस कदर व्यस्त थी कि वो दिन, एक दिन की भी छुट्टी नहीं ले रही थी। पिछले कई महीनों में से उसकी नाइट ड्यूटी थी। कभी कभार इमरजेंसी होने पर दिन में भी हॉस्पिटल के चक्कर लगा लिया करती थी। मेरी माँ को इस बात से शिकायत होने लगी कि वो घर की छोटी बहू है और मेरी बेटी की फ़ंक्शन या रस्म में शामिल नहीं हो पाती है। मैंने माँ को समझाने की बहुत कोशिश की। उसका काम ऐसा था कि अगर वो हॉस्पिटल ना जाए तो कोई मरीज़ अपनी जान गंवा बैठे। मेरी बात सुनकर मेरी माँ ने गुस्से में कहा, तेरी पत्नी हॉस्पिटल की कोई इकलौती डॉक्टर है नहीं, वहाँ पर बहुत सारे डॉक्टर होंगे। वह हॉस्पिटल से छुट्टी लेकर अपनी ननद की शादी के फ़ंक्शन में रह रहे और बहू होने का फ़र्ज़ निभाए। सारे रिश्तेदार बातें बनाते हैं कि उनकी छोटी बहू को तो ससुराल में कुछ लेना देना ही है, ही नहीं है। और माँ को मैं क्या समझाता, ना ही नैना को समझा सका ना ही माँ से, क्योंकि नैना से मैंने पसंद के, के शादी की थी और शादी से पहले ही नैना ने मुझे साफ साफ कह दिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपने कामों को छोड़कर नहीं जा सकती। और मैंने भी जज्बात में आकर उसकी शर्त मान ली थी। लेकिन उसकी यही शर्तें मेरे निभाने अब मुश्किल हो गया था। का दबाव बहुत बढ़ गया था। माँ चाहती थी कि नैना मेरी छोटी रोशनी की शादी में शामिल होकर हर फ़र्ज़ निभाए और देखा जाए तो माँ की भी बातें सच थी, क्योंकि नैना की गैर मौजूदगी ने लोगों के ताने सुनने पर मजबूर कर दिए थे। सबको यही लग रहा था कि शायद नैना और मेरी माँ में आपस में बनती नहीं, इसलिए वो शादी के किसी फ़ंक्शन में शामिल नहीं हुई है। अब शादी में सिर्फ़ दो दिन बचे थे। एक दिन नैना हॉस्पिटल से आई तो मैंने उसे प्यार से समझाया कि वो हॉस्पिटल से दो तीन दिन की छुट्टी ले ले ताकि माँ की शिकायतें भी दूर हो जाए। और मेरी बातें सुनते ही नैना गुस्सा में आ गई और वो गुस्से में अपने हाथ की मोबाइल फर्श पर पटक दी और कहने लगी, मैं एक डॉक्टर हूँ और हॉस्पिटल में मरीजों को मेरी ज़रूरत है और आप चाहते हैं कि इन फालतू रस्मों में मैं मरीजों को छोड़ दूँ। नैना का अंदाज़ इस कदर जज्बाती था कि मैं खामोश हो गया। वो एक गरीब परिवार से थी और उसके पिता बीमार से पीड़ित थे और सही वक्त पर उनको इलाज ना मिल, मिलने पर वो इस दुनिया से चल बसे थे।
शायद इसीलिए उसे मरीजों की भावनाओं की कदर थी। वो खुद इतनी ही बीमार क्यों ना हो, लेकिन मैंने उसे कभी छुट्टी लेते हुए नहीं देखा था। एक रात वो तेज़ बुखार से तड़प रही थी, लेकिन जैसे ही हॉस्पिटल से फ़ोन आया, वो तुरंत बिस्तर से उठी और हॉस्पिटल जाने के लिए तैयार होने लगी। उस रात मैंने उसे रोकने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन उसने मेरी एक न सुनी। मजबूरन मैं खुद से हॉस्पिटल के दरवाजे तक छोड़कर आया। जब वह अपने इतने तेज़ बुखार में हॉस्पिटल से गैर हाजिरी नहीं हो, हुई थी तो मेरी बहन की शादी के लिए कैसे छुट्टी कर सकती थी। मैं दोनों के बीच फंस गया था। अगर माँ की तरफ देखता तो वह भी अपनी जगह सही थी और पत्नी की तरफ देखता तो उनकी बातें भी मुझे गलत नहीं लगती। थोड़ी देर में नैना फ्रेश होकर मेरे पास आकर बैठ गई। उसका सर झुका हुआ था। वो मुझे कहने लगी, देखो रजत, मैं जानती हूँ कि तुम्हारी इकलौती बहन की शादी है, लेकिन एक बात तुम भी मेरी ही समझ नहीं समझ नहीं होगी कि मेरा काम बहुत अहम है और मेरे लिए एक दिन छुट्टी भी लेना मुश्किल है। मेरा हॉस्पिटल बहुत बड़ा नहीं है, वहाँ गिने चुने के डॉक्टर हैं। किसी एक की मौजूदगी मरीजों के लिए मुश्किल हो जाती है। हॉस्पिटल वाले मुझे इतना अच्छा पैकेज इसीलिए दे रहे हैं कि मेरा काम बहुत अच्छा है। मैं पूरी मेहनत और लगन से अपना काम कर रही हूँ। मैंने एक नज़र नैना पर डाली तो वो हमेशा की तरह खूबसूरत और स्मार्ट लग रही थी। जब से वो डॉक्टर बनी थी, उसके फैशन और अंदाज भी चेंज हो चुके थे। उसकी खूबसूरती से तो मैं पहले ही वाकिफ़ था, लेकिन जब मैं उसे इस पेशे के साथ देखा, वो मेरे दिल में उतर गई। मैंने नैना का हाथ पकड़कर उसे तसल्ली दी कि वो आराम से अपना काम करे, माँ और घर वालों को संभाल लूँगा। मेरे इस बात पर नैना ने मुस्कुराते मेरे कंधे पर अपना सिर टिका दिया और कहने लगी कि एक दिन मैं ऐसे मुकाम पर पहुँच जाऊँगी कि दुनिया मुझे तरस हसरत भरी निगाहों से देखेगी। मैं इतना पैसा कमाऊँगी कि मुझे किसी भी चीज़ के लिए तरसना नहीं पड़ेगा। मैं चाहती हूँ कि मैं ऊंचाई के उस मुकाम पर पहुँच जाऊँ जहाँ मेरे आगे सबका कद बहुत छोटा पड़ जाए। नैना की बात मुझे बहुत अजीब लगी थी। जब वह मरीजों के लिए काम करती थी तो इतना पैसा कमाने की ख्वाहिश क्यों नहीं कर कर रही थी। मैंने नैना को कहा, हमारे पास पैसे की कोई कमी नहीं है, तुम गरीबों की मदद करो, मैं धीरे धीरे करके तुम्हारे सारे सपने पूरा कर करूँगा।
मेरी बात सुनकर वह हंस पड़ी और कहने लगी, मुझे अपने दम पर कमाना है। मरीजों का ख्याल मैं बहुत अच्छे से रखती हूँ और पैसे तो मुझे हॉस्पिटल की तरफ़ से मिलता है। अच्छा बाबा ठीक है, जो भी तुम चाहो वो कर लेना, लेकिन रोशनी की बारात में ज़रूर शामिल हो जाना। बाकी के दिन मैं माँ को समझा लूँगा। नैना ने मुझसे वादा किया था कि वह हर हाल में रोशनी के शादी वाले दिन अपनी छुट्टी कर लेगी, लेकिन उस उसकी बातों से मैं बहुत खुश हो गया था। लेकिन रोशनी के शादी के दिन सब कुछ बदल गया। मेरी माँ का मूड बहुत ख़राब था। वो शादी से शादी के पहले से ही मुझे बहुत सुना रही थी। पहले ही मैंने पसंद के कर कर शादी कर ली थी। अब नैना का रवैया जलती आग में तेल का काम कर रहा था। माँ हर बात पर मुझे सुनाती कि इससे अच्छा तो तू किसी घरेलू लड़की से शादी कर लेता, कम से कम वो तुझे वक्त तो देती। ये कौन सा उसका काम है कि वो ज़रूरी काम पर भी छुट्टी नहीं ले सकती और सारी सारी रात हॉस्पिटल में गुजारती हैं। अब तक तुम लोगों की कोई बच्चा भी नहीं हुआ। मैं खामोशी से माँ की बातें सुन रहा था। धीरे धीरे करके शादी का दिन आ गया। नैना शाम के घर पर थी और बारात आने की तैयारी कर रही थी। उसे देखकर मुझे तसल्ली हुई कि मुझे पहले सज धज कर तैयार हुई। उसे देखकर मैं हैरान रह गया। वो हमेशा की हमेशा से ज़्यादा खूबसूरत दिख रही थी। हम दोनों तैयार होकर मैरिज हॉल को निकल निकलने ही वाले थे कि नैना का फ़ोन ज़ोरों से बजने लगा। मैं गाड़ी में ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। नैना ने दूसरी तरफ़ से बैठते हुए फ़ोन उठाया तो किसी में इमरजेंसी पर हॉस्पिटल से फ़ोन आया था। नैना कुछ देर तो ना आने की बात कर रही, लेकिन आगे से ना जाने ऐसा क्या हो गया कि उसने कहा, ठीक है, यही कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। मैंने सवालिया नज़रों से नैना की तरफ़ देखा तो कहने लगी, मजबूरी है, बस कुछ देर के लिए उसे हॉस्पिटल जाना होगा। उसकी बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। क्या हॉस्पिटल के सारे डॉक्टर मर गए हैं जो हर इमरजेंसी पर तुम्हें ही जाना पड़ता है? तुमने साफ़ साफ़ क्यों नहीं कहा कि तुम्हारे घर शादी है और तुम नहीं आ सकती? नैना की आँखों में आँसू आ गए और कहने लगी, आप जानते हैं तो मैंने आप ही के सामने कई बार इनकार किया। क्या करूँ, मेरा मरीज़ है, मुझे उसकी हिस्ट्री मालूम है।
इसीलिए मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। मैं कुछ ही देर में आ जाऊंगी। आप तब तक अपने घर वालों से कुछ भी बहाना कर दीजिएगा। न चाहते हुए भी मैं, मैंने नैना की मिन्नतें पर उसे हॉस्पिटल के सामने उतार दिया और कहा वो जल्द से जल्द अपना काम निपटा शादी में आ जाएगी। मैं ये अच्छी तरीके से जानता था कि आज के दिन शादी में शामिल होना उसका बहुत ज़रूरी है, नहीं तो माँ मुझे बहुत सुनाएगी और मुझे कभी माफ़ नहीं करेगी। नैना ने कहा हाँ वो टाइम पर पहुँच जाएगी। नैना को हॉस्पिटल छोड़कर मैं मरीज हाल पहुँच पहुँचा तो तकरीबन सभी मेहमान आ चुके थे। थोड़ी देर बाद बारात भी आ गई। माँ और बड़ी भाभी मुझे कई बार नैना के बारे में पूछा। मैंने यह कहकर उसे चुप करा दिया कि पार्लर में उसे टाइम लगेगा, जैसे ही वो तैयार हो जाएगी एक फ़ोन करेगी, मैं उसके जाकर ले आऊँगा। माँ मेहमानों को मेहमानों में व्यस्त हो गई तो मेरी जान में जान आई, नहीं तो उसके सवालों का जवाब देकर मैं थक चुका था। बारात आ चुकी थी। घर के सभी लोग बारात में मौजूद थे। अगर कोई नहीं था तो वो थी नैना। मेरी माँ ने कहकर बरसाती नज़रों पर डाली। मुझे लगा कि मैं शर्म से ज़मीन पर गिर जाऊंगा। मेरी माँ जान गई थी कि मैंने उसे झूठ बोला है और यही बात मेरा सर झुकाने के लिए काफ़ी थी। मैंने कई बार नैना को फ़ोन मिलाया, लेकिन ना जाने वो कहाँ बिजी थी कि उसने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। जय जमाल से लेकर शादी में भी हो गई। सभी मेहमान खाना भी खा चुके थे। रोशनी के ससुराल वालों ने कई बार मुझसे नैना के बारे में पूछा, लेकिन मैं उन्हें क्या जवाब देता। सभी रिश्तेदारों और अगल बगल के लोगों को यकीन हो गया था कि मेरी माँ के साथ उसकी बनती नहीं है, इसीलिए वो शादी में शामिल नहीं हुई। रोशनी की विदाई के वक्त उसकी सासू माँ कहने लगी कि आपकी छोटी बहू डॉक्टर है, अच्छी बात है, लेकिन कम से कम अपनी ननद के शादी में तो आती। रोशनी की सास की बात सुनकर मेरी माँ का सर झुक गया। रोशनी की दवाई के बाद, रोशनी की विदाई के बाद माँ ने मुझसे कहा कि तेरी पत्नी की वजह से आज मुझे लोगों के सामने बहुत शर्मिंदा होना पड़ा। जितने मुँह उतनी बातें, हर कोई यही सवाल करता था कि ऐसी कौन सी डॉक्टरी है कि उसे एक दिन की छुट्टी नहीं मिल सकती। मेरी बेटी का नया नया ससुराल है, वह लोग इसी बात को लेकर उससे न जाने कितने सवाल करेंगे। तेरी पत्नी एक शादी में शामिल न हो सकी, वो हमारे मरने पर भी नहीं आएगी। माँ का गुस्सा बिल्कुल जायज़ था और सच तो यह था कि आज मुझे भी नैना के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा था। क्या हो जाता अगर एक दिन नैना हॉस्पिटल नहीं जाती और उसकी जगह उसके मरीज़ को कोई डॉक्टर और मैनेज कर लेता। मेरी माँ की बातें और लोगों के सवालों ने मेरे अंदर आग लगा कर रख दिया था। नैना ने एक बार भी मेरा फ़ोन नहीं उठाया था। मैं शादी हाल ही निकल कर सीधा हॉस्पिटल पहुँच गया। आज तक मेरा हॉस्पिटल के अंदर जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ था। मैं अक्सर नैना को हॉस्पिटल बाहर ही छोड़कर चला आता था, लेकिन आज जब मैं हॉस्पिटल के अंदर गया तो देखकर हैरान रह गया। यहाँ पर तो छोटे छोटे बच्चे एडमिट थे। यहाँ तो कोई बच्चों का हॉस्पिटल माल, मालूम पड़ रहा था। इत्तेफाकन मेरी नज़र नैना पर पड़ गई, जो मुझसे काफ़ी फासले पर थी। एक एक कमरे के अंदर गई, इसीलिए मुझे उसे ढूँढने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा। मैं भी मैं भी बहुत गुस्से में था, इसीलिए उसे देखते ही सीधे उसके पीछे से कमरे के अंदर चला गया। लेकिन अंदर जाने में जो मंज़र देखा, कमरे के अंदर नैना अकेली नहीं थी, बल्कि उसके साथ चार चार मर्द थे और जो कुछ भी उनके बीच चल रहा था, वो देखने और सुनने के बाद मेरा दिल धड़कना ही भूल गया था। मेरी वो पत्नी जिसे मैं लोगों का महि, महिषा समझता था, वो हकीकतन अंदर से एक हैवान थी। मैं हॉस्पिटल से बाहर आकर फुटपाथ पर बैठ गया। मैं नैना के साथ तीन साल से था, लेकिन इन तीन सालों में उसका असल रूप नहीं देखा था। मुझे उससे नफ़रत होने लगी थी और साथ साथ खुद पर अफसोस होने लगा था कि मैं एक औरत का असल चेहरा नहीं पहचान पाया। मैंने नैना से बहुत प्यार किया था, उसकी खातिर मैंने अपनी माँ को नाराज़ किया था। आज मैं अपनी बहन की बारात में सारा वक्त झूठ बोलता रहा और सच्चाई सामने आने पर भी नैना को ही बचाने की कोशिश की थी कि वो बहुत मजबूरी में हॉस्पिटल गई गई है। लेकिन सच्चाई जानने के बाद मुझे उसे नफ़रत हो रही थी कि मैं ऐसी औरत के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था जो औरत कहलाने के भी लायक नहीं। मैं जान गया था कि भगवान ने हमारी झोली में औलाद का सुख क्यों नहीं डाला था। माँ बनना नैना जैसी औरतों के नसीब में नहीं होता, जो दूसरों की औलाद से खिलवाड़ करती। इसीलिए शादी के तीन साल बाद भी हम दोनों बेऔलाद थे। लेकिन बहुत सोचने और समझने के बाद मैंने सीधे पुलिस को फ़ोन लगाया और उन्हें सारी हकीकत बता दी। पुलिस वाले तुरंत मौके पर पहुँच गए और उन चारों मर्दों के साथ नैना को भी गिरफ़्तार कर लिया गया। मैं उन सब के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार था, क्योंकि मैंने सारी हकीकत अपनी आँखों से देखी थी।
वो चार मर्दों मेरी पत्नी नैना के साथ मिलकर एक मासूम बच्चे का गुर्दे निकालने की तैयारी कर रहे थे। उनके बीच होने वाली बातचीत मुझे पता चला, चल गया था कि वो लोग उस बच्चे को माँ बाप की मर्ज़ी के बगैर गैर कानूनी तौर पर यह काम कर रहे थे, जो हॉस्पिटल में कम पैसों में इलाज किया जाता है और इसीलिए गरीब बच्चे अपने बच्चों के इलाज के लिए इस हॉस्पिटल में लेकर आते थे। जहाँ पर हॉस्पिटल वाले अपनी, हॉस्पिटल वाले मेरी पत्नी के साथ मिलकर इलाज के नाम पर इन मासूम बच्चों के गुर्दे निकाल कर बेच रहे थे। विदेशी में छोटे बच्चों को गुर्दे की बहुत मांग है और बहुत पैसों में ये गुर्दे खरीदे जाते हैं। मेरी पत्नी नैना गुर्दे की बीमारी के doctor थी, लेकिन मेरी पत्नी अपनी काबिलियत का बहुत गलत फ़ायदा उठाया और मासूम बच्चों के गुर्दे निकाल कर उन्हें ज़्यादा पैसे में बेचने का घिनौना काम कर रही थी। अगर वो चाहती तो अपनी पढ़ाई का सही तरीके से इस्तेमाल करती, बहुत से मासूम लोगों की जान बचा सकती थी, लेकिन मेरी पत्नी ने पैसा कमाने के लिए गलत रास्ता अपनाया। पुलिस वालों ने सारे जांच पड़ताल करके बताया, यह लोग पिछले कई सालों से यह काम कर रहे हैं। अस्पताल वाले इस काले धंधे के बराबर के शरीक हैं। यह सारे पढ़े लिखे लोग थे जो पढ़ाई करके doctor तो बन गए, लेकिन अपने अंदर की इंसानियत को भूल गए थे। लेडीज़ कांस्टेबल नैना को अपनी गिरफ्तार में लेकर पुलिस वैन तक ले जाने लगी तो नैना तो मैंने उसे कुछ देर रुकने को कहा। मैंने नैना की आँखों में आँखें डालकर पूछा कि हमारी ज़िंदगी में ऐसी कौन सी कमी थी कि जिस वजह से तुमने यह गलत काम किया। उसके पास मेरी बातों का कोई जवाब नहीं था। बिना कुछ कहे चली गई। पैसों की भूख ने उसे गलत रास्ता अपनाने को मजबूर कर दिया था। मुझे तो उसके बारे में सोचकर भी घिन आती थी कि वह इतनी पढ़ी लिखी होने के बावजूद भी इतना गलत काम कर रही थी। कभी कभी इंसान पैसों की लालच में आकर खुद अपनी बर्बादी की वजह बन जाता है।
अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो ऐसी कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.